अंदर आजाओ भाई कौन है अबे दर्वाजा खोल मालिक है मालिक जहाँ जहाँ गंदीगी है वहाँ कपड़ा मारो जी मालिक माफ किजेगा मालिक आपने ही तो कहा जहाँ गंदीगी है वहाँ कपड़ा मारो अगर तु देज में आया रोकर नहीं होता न तो कपका मैंने तुझे घर से बार निकाल दिया होता जै अच्छा, कोल्डरिंग ले गया मालिक, डिव लाओं या पैपसी? पैपसी ले या काच्की या प्लास्टिक की? काच्की छोटी या बड़ी? नहीं चाहिए, जाए गिलास पानी ला दे ठंडा लाओं या गरम? चल बार यहां से अरे, आप क्यों और वक्ती इशू को सुनाते रहते हैं? तुमने सर पे चला लिया यह से? पागल खाने भेजूँगा यह से? इशू, तुम जाओ लाओ तुमी लादो पानी मैं क्या आपके इनी कामों के लिए आई हूँ? विदायक की बेटी हूँ मैं यह सब काम नहीं करूंगी जब देखो विदायक की बेटी, विदायक की बेटी जब इतना गुरूर था तो शादी क्योंगी? चली जाओ, मुझे नहीं रहना तुम्हारे साथ मैं साहब, लीजिये साहब पानी में साहब, रिष्टों में गुरूर घमन नहीं होना चाहिए दो दिल तब जुड़ते हैं जहां हम अपना नाम, अपना अहुदा सब कुछ साइड रख कर चलते हैं और यह जो मैं होता है न यह हमें इनसान से ही क्या खुदा से भी दूर कर देता है अब आपकी पहचान आपके विधायक पापा से नहीं, आपके शोहर से है सौरी, मैं विधायक की बेटी नहीं हूँ, आपकी वाइप हूँ निशा, कहाओ बेहन आओ यार बेटो, ईशू जी मेरी में साहब, में साहब की सहली सहब क्यूं रहती हो अकेली सहब रख दो हमारे हाथ पे अपनी हथेली सहब बन जाओ हमारी दुलहन नई नवेली सहब इशू, बुरा मत मानना भेन तुमने अपने नौकर को बहुत सर पे चड़ा रखा है इसको अभी मैंने सामने कोई सजा दो चलो, मुर्गा बन जाओ दर बोलो, आप कोई आखरी खौईश है पुरी करोगी सहली साब जरूर, हमाई बतले मुर्गा तुम बन जाओ सोरी, और बताओ बताओं क्या, वो तुम्हारी पडोसन घुश्बू तुम्हारी बहुत बुराई कर रही थी बहन कह रही थी कि तुम बहुत घमंडी हो किसी से बात नहीं करती हो उस मोटी की इतनी हिम्मत बदनाम कर रही है तुम्हे वो सहली साब, आप हमाई पडोसी की चुगली कर रही हो मेरी मेम साब, और हमाई पडोसी की दिल में फसाद पड़वा रही हो एक बात याद रखना, चुगलखोर को अल्लह पसंद नहीं करता, कोई भी चुगलखोर जन्नत में नहीं जाएगा, और मेरी मेम साब, जब तक कोई आपकी बुराई आपके सामने ना करे, तब तक यकीन नहीं करना चाहिए हलो, क्या कर रहे हो? यार ओफिस में हूँ तो काम ये करता हूँगा, मुझे हैपिनेस की स्पेलिंग नहीं आ रही, बता दीजे, अच्छा लिखो, यू एन एम ए, डवल आर आई एडी, अनमेरिड, अच्छा ईशू, तुमारी तो शादी हो गई थी, तुमारी बीवी का क्या हुआ, अरे मेम हमाई सास बड़ी चंडाल है, बड़ी चंडाल, एक बार हम अपनी सस्राल गए, अपनी बीवी को लेने, सासू मा, दामाद आ गया आपका, बटिया को लेने, भेजो बटिया को, अरे, दामाजी, आओ अंदर, अंदर नहीं आएंगे, जल्दी से बटिया को भेजो हमें, ज जब भी आते हो, यही पुरानी सफे सेट पन के चले आते हो, कोई नहीं शेट ले लो, अच्छा, हमाई कमीज पे नजर है आपकी, आपके घर में चार बेटी हैं, जब भी बुलाने आते हैं, वही पुरानी वाली भेज देती हो, नई वाली भेज दिया करो, शर्ट नहीं बीबी जब भी दो प्रानी दो, चला जा यहां से, बस तभी से हमाया रिष्टा खतम हो गया, वेगम आज तो बहुत थक गया है, मैंने जो सूट बोला था वो लेकिया है, भूल गया, यह रब का यही ड्रामा है, मैं जो भी काम कहती हूं आपको यादी ने रहता है, जैसे मैं ओफिस से आता हूं, लड़ना शुरू कर देती हो, मैं लड़ रही हूं, बात तो आप ही निकलते हैं, मेम साब, अरे यार मैं जा रहा हूं, मालिक, मेम साब, जब शोहर काम पे से वापस आएं, तो अठी सी इसमाइल के साथ उनका स्वागत करना चाहिए, हो सकता है मैं खुशी से पेश आया करो, इशू, इधर आओ, देखो मेरे गैस्ट आएं, जी मालिक, हां, मेम साब, गैस्ट आएं, ये तो बता रही हो, गैस्ट नी भी आई है, ये नी बता रही हो, बहन, मना किया न तुम्हें उसे परशान मत किया करो, जाओ जाके खाना बनाओ, ज लाते हैं टाइम क्या हो रहा है हमें टेम देखना नहीं आता है हम तुम्हें दो मिनिट में सिखा देंगे ये बताओ बड़ी सुई का है और छोटी सुई का है साब दोनों सुन्या घड़ी के अंदर है भाईया जाओ रोटी लेके आओ ठाइंक यू अरे रोटी पे बहुत घी लगा दिया माफ कीजिगा मालिक गलती से मैंने आपको अपनी रोटी दे दी हाँ रोक तेरी इतनी हिम्मत नोकर होके हमारे साथ बैठ गया उदर जाएके खाना खा चल जा सही कहते हो मालिक हमाई इतनी अवकात का हम तो नोकर हिंगे हमाई बाप दादा पूरी जिंदगी आप लोगों की खिदमत करते करते मर गए हम भी आपकी सेबा कर रहे हैं हम आपके लिए अपनी जान क्यूं न दे दे मगर हम इस लाइक नहीं हो सकते कि आपके साथ बैठ के खाना खा सकें नोकर हिंगे नोकर भाया नोकर हिंगे मगर एक बार सोचना जरूर क्या नोकर आपकी तरह इंसान नहीं होता रुको निशा सहली साब मार्केट गए हैं दोनों इशू क्या कर रहे हो दही जमा रहे हैं अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम तो चलो किसी से मिलवाना है तुमें अभी आए मालिक साब के कपड़े पैन ले रहा हूं लग रहा है माबाप से मिलवाईगी अब मेरी भी शादी हो जाएगी तुम यही रोको में अभी आई ये लो पैसे जिसे मानना है वो वहाँ खड़ा है हमें पैसा नहीं तुम चाहिए हो इशू मान ताले को कर दो इशू यह लेजी अपने रुपए सहली सहाब और कभी किसी के बारे में गलत मत सोचना गलत सोचो तो खुद की बारी का इंतिजार भी करना करता है